हेलो स्टूडेंट्स, आज अपन बात करने वाले हैं stethoscope के पार्ट्स के बारे में। जैसा कि आपके सामने दिख रहा है stethoscope का एक इमेज दिख रहा है तो जिसमें सारे पार्ट्स के नाम लिखे हुए हैं। तो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कौन सा पार्ट्स क्या होता है और क्या नाम होता है और किस तरह वो काम करता है। बाकी मैं आपको बता दूँ एक किस लिए भी यूज किया जाता है। जैसे कि आपने आमतौर पर देखा ही होगा डॉक्टर्स अपने पास रखते हैं और कई बार नर्स वगैरह भी इसका यूज या इस्तेमाल करती है, जैसे बीपी वगैरह लेने में या कुछ साउंड्स वगैरह सुनने में। तो मोस्टली इसका यूज कौन करता है? डॉक्टर्स। पर मेडिकल फील्ड में अपन नर्स वगैरह काम करती है तो उसका इसके बारे में पता होना चाहिए, इसके पार्ट्स क्या काम करते हैं, कैसे काम करते हैं, कौन से पार्ट्स को क्या कहा जाता है और क्या चीज होती है, तो सब कुछ पता होना चाहिए। जैसे कि सबसे ऊपर जो ईयर बड वाला होता है, जैसे कि आप कान में ईयरफोन पहनते हो सेम उसी तरह का होता है, तो उसको बोलते हैं ईयर पीस। और ये चेंज हो सकता है, रबर के आते हैं तो जब आप नया खरीदते हैं तब एक्स्ट्रा आते हैं, तो आप उसको बाद में चेंज कर सकते हैं। तो ये चेंजेबल होते हैं, रिमूवेबल होते हैं, तो इसको बोलते हैं ईयर पीस, जो सबसे प्लास्टिक वाले। और बाकी आपको ये जो ट्यूबिंग दिख रही है दोनों साइड से, ये स्टील की होती है, इसको बोलते हैं बाइनोरल स्प्रिंग। ये जैसे बाइनोरल ट्यूब बोल सकते हैं, ईयर ट्यूब बोल सकते हैं, इसको बाइनोरल ट्यूब भी बोलते हैं। और बाइनोरल स्प्रिंग ये जो बीच में लगी हुई है, ये इस दोनों को पास में जुड़ने नहीं देती। जैसे भी आप इसको नीचे रखते हो इसको पास में चिपकने नहीं देती, ये स्प्रिंग तरह से रखती है। तो ये स्टील की बनी होती है जो आपको साउंड वगैरह शार्प सुनाई देती है, इसको बोलते हैं बाइनोरल ट्यूब भी बोलते हैं। और इसको जो यूज किया इसको स्प्रिंग बोलते हैं या ईयर ट्यूब भी इसको कहा जाता है। और बाकी आपके सामने ये जो दिख रही है इसको बोलते हैं सिर्फ ट्यूबिंग। ये पीवीसी वगैरह की मटेरियल की बनी होती है, जिसको आप रबर टाइप बोल सकते हो, इसको बोलते हैं ट्यूबिंग। और जो सबसे नीचे आपको सामने दिखाई दे रहा है जो गोल सा होता है, जो सबसे आगे जो मरीज की तरफ होता है, उसका टाइप में आप देखोगे दो चीज होते हैं। जैसे आपको सामने अलग से दिख रहा है, एक ऊपर की तरफ होता है बेल, जो सबसे छोटा एरिया होता है उसको बोलते हैं बेल, और जब से सबसे लंबा या चौड़ा एरिया होता है जो गोल गोल, उसको बोलते हैं डायफ्राम। अब ये ट्यूबिंग हो गया जो पीवीसी की बनी हुई है, और इस पूरे को क्या बोलते हैं? चेस्ट पीस। जो चेस्ट की तरफ रखा जाता है इसको बोलते हैं चेस्ट पीस। पर उसके अंदर डिटेल में जाएंगे तो छोटा वाला एरिया बेल और जो बड़ा वाला है उसको बोलते हैं डायफ्राम। और ये जो स्टेम दिखा हुआ आपको दिख रहा है यहाँ पे एक नीचे है, इसके अंदर एक स्टेम होता है। स्टेम यानी वॉल क्लोजर बोल सकते हो, एक वॉल क्लोजर। जैसे आप उसको घुमाओगे यहाँ पे एक स्विच की तरह होता है, तो आपको एक तरफ से साउंड सुनाई देगी, या इस तरफ से बेल की तरफ से सुनाई देगी या डायफ्राम की तरफ से सुनाई देगी। तो जैसे आप स्टेम को मूव करोगे, बंद जैसे खटका बंद या चालू किया जाता है, सेम इसी तरह होता है। तो एक तरफ घुमाओगे तो बेल से आवाज सुनाई देगी या दूसरी तरफ घुमाओगे तो डायफ्राम से आवाज सुनाई देगी। अब इसका क्या काम है कि दोनों तरफ से सुनाई देने के लिए अलग अलग क्यों रखा गया? जो छोटी तरफ से है इसमें हमेशा जो लो साउंड होती है या छोटे बच्चों की धड़कन सुनना वगैरह उसमें काम में लिया जाता है। जो बड़ा वाला साइड है ये जो फ्लैट सरफेस है, जैसे चेस्ट के लंग्स की आवाज सुनना है, जहाँ हाई साउंड होती है, हाई पिच साउंड है, उसको सुनने में काम में लिया जाता है डायफ्राम वाला एरिया। बेल वाला छोटे बच्चों वगैरह की heart sound, जैसे आपने बोला होगा, जैसे जैसे कि आपने देखा होगा एपिकल पल्स में पल्स रेट ली जाती है छोटे बच्चों में, इन्फेंट में, तो कई बार ये वाला यूज किया जाता है छोटा वाला। जो डायफ्राम है ये फ्लैट सरफेस लंग्स वगैरह की साउंड सुनने में यूज किया जाता है। तो ये थी पूरी पार्ट्स।
ये पहले वाले को ईयर पीस, इसको बोलते हैं ईयर ट्यूब या फिर बाइनरी ट्यूब, और ये स्प्रिंग है और इसको बोलते हैं ट्यूबिंग जो पीवीसी की होती है। इसके नीचे यहाँ स्विच होता है जो स्टेम के टाइप होता है, जो उसको बंद चालू कर सकते हैं। और बंद चालू करने से क्या होगा, एक तरफ बेल से आवाज आएगी या फिर डायफ्राम, डायफ्राम से आवाज आएगी। और इस पूरे को बोलते हैं चेस्ट पीस। तो ये सारे पार्ट्स थे, तो आपको पता होने चाहिए। बाकी आपको आई होप समझ में आ गया होगा। फिर भी कुछ समस्या लगे या समझ में ना आता है तो आप कमेंट जरूर कर सकते हैं। बाकी आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।